Namashkar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा electrical drawing पर है और ये electrical drawing का part 12 है। दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम एक MCC panel का ड्राइंग पढ़ना सीखेंगे। दोस्तों, ये जो हमारे पास MCC panel का ड्राइंग है वो टोटल 15 पेज का है और इस 15 पेज में से हमने पेज नंबर 1 से लेके पेज नंबर 6 तक इस ड्राइंग को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, यानी कि यहाँ तक हमने ऑलरेडी ड्राइंग को पढ़ चुके हैं। ठीक है, इस ड्राइंग को हमने electrical drawing पार्ट 11 में पढ़े थे। ठीक है दोस्तों, यदि अभी तक आपने electrical drawing पार्ट 11 को नहीं देखे हैं तो उस video को ज़रूर देख लीजिएगा। उस video का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो देखिए दोस्तों, आज के इस video के द्वारा हम पेज नंबर 6 से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा पेज नंबर 6 है। दोस्तों, ये जो हमारा पेज नंबर 6 है, इस पेज में एक 5 किलोवाट मोटर के लिए ड्यूअल स्टार्टर बनाया गया है। यहाँ पे आप इसका पावर wiring और कंट्रोल wiring को देख सकते हैं। ये जो हमारा 5 किलोवाट का मोटर है, इस मोटर को चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे पावर सर्किट और कंट्रोल सर्किट बनाया गया है। अब ये जो हमारे पास 5 किलोवाट का मोटर है, इसका नाम यहाँ पे लिखा गया है एम सिक्स पॉइंट वन। आप यहाँ पे देख सकते हो एम सिक्स पॉइंट वन इस मोटर का नाम है। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा 5 किलोवाट का मोटर है, इसको पावर सप्लाई देने के लिए ये जो हमारा बस बार था, आर फेस, वाई फेस और बी फेस, इसमें से पावर सप्लाई को लिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब ये जो हमारा बस बार था, इसमें से पावर सप्लाई कहाँ से आया है दोस्तों, देख लीजिए। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो एक लोकेशन लिखा गया है zero five slash thirty nine. ठीक है, यहाँ पे जो लोकेशन लिखा गया है उसका मतलब क्या होता है दोस्तों, देख लीजिए। यहाँ पे जीरो फाइव का मतलब होता है पेज नंबर। ठीक है, ये जो पहला दो डिजिट है ये पेज नंबर को बताता है और ये जो दो लास्ट डिजिट है ये हमारा लोकेशन बताता है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कि ये लोकेशन कहाँ पर है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है जीरो फाइव, तो चलते हैं पेज नंबर 5 पे। ये हमारा पेज नंबर 5 है। ठीक है, पेज नंबर 5 में 39 लोकेशन लिखा था, तो ये हमारा 39 लोकेशन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो R phase, Y phase, B phase और न्यूट्रल फेस सप्लाई है। ये हमारा बस बार है जो कि एक एमसीबी के द्वारा कनेक्ट है, यानी कि जो हमारा इनकमर था उसके साथ कनेक्ट है। ठीक है, ये जो बस बार से पावर सप्लाई आई थी वही हमारा पेज नंबर 6 में इस्तेमाल किया गया। अब ये जो बस बार है वो आगे भी चला गया, यानी कि पेज नंबर 7 पे लोकेशन 2 पे है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा पेज नंबर 7 है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे R phase, Y phase, B phase और न्यूट्रल फेस को लेके आए हैं पेज नंबर 6 है और ये आगे चला गया है पेज नंबर 8 पे। ठीक है, इसी प्रकार से आगे बढ़ता चला गया है। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं यहाँ पे जो हमारा एमसीबी था उसको पावर सप्लाई किस प्रकार से दिया गया है। तो देखिए, सबसे पहले ये जो हमारा एमसीबी है इसका नाम यहाँ पे लिखा गया है क्यू सिक्स पॉइंट वन। ठीक है, ये जो हमारा एमसीबी है इसको आइडेंटिफाई करने के लिए इसका नाम यहाँ पे लिखा गया है क्यू सिक्स पॉइंट वन। अब ये जो हमारा एमसीबी है वो 3 पोल वाली है और इसका रेटिंग 20 एम्पियर है। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारा एमसीबी था, इसको इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए हमने बस बार से पावर सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो आर फेस, वाई फेस और बी फेस, तीनों फेस कनेक्ट हैं। अब ये जो हमारा एमसीबी था, इसके आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई को ले जाके एक कॉन्टेक्टर में कनेक्ट किया गया है। ये हमारा कॉन्टेक्टर का सिंबल होता है और ये हमारा एमसीबी का सिंबल होता है। ठीक है दोस्तों, अब ये जो कॉन्टेक्टर है इसका नाम सी सिक्स पॉइंट वन रखा गया है। अब ये जो कॉन्टेक्टर है ए सी थ्री टाइप का है और इस कॉन्टेक्टर का रेटिंग नाइन एम्पियर है। अब ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है वो एम एन एक्स नाइन है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों यहाँ पे आप कुछ लिखा हुआ देख सकते हैं। ठीक है, one A zero one, one A zero two, one A zero three, ठीक है, इस टाइप से कुछ लिखा हुआ है। ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है ये इस वायर का फेरूल नंबर लिखा गया है। ठीक है, ये जो हमारा वायर है इसका ferrule number A one zero one लिखा गया है और ये जो हमारा वाई फेस का सप्लाई है उसका ferrule number A one zero two और ये हमारा बी फेस का है उसको ए वन जीरो थ्री। ठीक है, इसी प्रकार से सब जगह इसका फेरूल नंबर लिखा गया है। ठीक है, आप पावर सर्किट में भी देख सकते हो और कंट्रोल सर्किट में भी देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, अब ये जो हमारा कॉन्टेक्टर था इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो ओवरलोड रिले है उसको पावर सप्लाई दिया गया है। ये जो सिंबल है वो ओवरलोड रिले का सिंबल होता है। ठीक है, अब ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसका नाम ओ एल सिक्स पॉइंट वन रखा गया है। ठीक है, और ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसका रेंज छः एम्पियर से दस एम्पियर तक है और ये जो हमारा ओवरलोड रिले है ये एम एन टू टाइप का है। ठीक है, अब ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके एक टीवी में कनेक्ट कर दिया जाता है। ये जो टीवी है उस टीवी को एक्स सिक्स माना गया है। ठीक है, यानी कि इस टीवी को एक्स सिक्स माना गया और ये हमारा टीवी नंबर वन है, ये टीवी नंबर टू और ये टीवी नंबर थ्री है। अब ये जो टीवी है उसमें से पावर केबल को कनेक्ट करके हम मोटर को पावर सप्लाई देते हैं। अब यहाँ पे मोटर का नाम लिखा गया है एम सिक्स पॉइंट वन और ये जो हमारा मोटर है वो पाँच किलो वाट का है। तो यहाँ पे जो हमारा पावर सर्किट था उसको हमने पढ़ लिए। दोस्तों ये जो MCC panel का ड्राइंग है उसको यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने एक लिंक दिया हूँ कम्युनिटी टैब में, आप वहाँ पे क्लिक करके इस Pdf file को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों उस Pdf file को केवल मेरे मेम्बर्स ही डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस वीडियो का Pdf file download करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के मेंबरशिप को ज्वाइन करके मेरे हर एक वीडियो का Pdf file download कर सकते हैं। दोस्तों यदि आप मेरे चैनल के मेंबरशिप को बिना ज्वाइन के इस Pdf file को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपके लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, आप वहां पे क्लिक करके इस Pdf file को डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसके लिए आपको थोड़ा सा चार्जेस भी देना पड़ेगा, वो चार्जेस केवल मुझे सपोर्ट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। मोटर है इसको चालू और बंद करने के लिए यहाँ पे कंट्रोल सर्किट को बनाया गया है। ठीक है, अब ये जो हमारा कंट्रोल सर्किट है वो दो लाइनों के बीच ड्रॉ किया जाता है, एक फेज सप्लाई और एक न्यूट्रल सप्लाई। किसी किसी electrical drawing में आप दो फेज पे कंट्रोलिंग भी दे सकते हैं, यानी कि 415 वोल्ट पे या फिर 230 वोल्ट पे। ठीक है, अलग अलग टाइप के कंट्रोलिंग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमारा कंट्रोलिंग कितने वोल्टेज पे किया गया है।
तो ये जो हमारा कंट्रोलिंग किया गया वो कितने वोल्ट पे किया गया है उसको पता करने के लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि ये जो हमारा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई है वो कहाँ से आई है। तो देखिए यहाँ पे लोकेशन लिखा गया है zero five slash thirty nine, ठीक है। यहाँ पे भी सेम लोकेशन लिखा गया है zero five slash thirty nine, ठीक है। तो चलते हैं हम पेज नंबर फाइव पे थर्टी नाइन लोकेशन पे। तो ये हमारा पेज नंबर फाइव है और ये हमारा थर्टी नाइन लोकेशन है, ठीक है। तो इसके नीचे हम आते हैं, यहाँ पे हमें मिल जाएगा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई, यानी कि ये जो हमारा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई था वो अगले पेज पे चला गया है कंट्रोलिंग के लिए, यानी कि पेज नंबर सिक्स पे कंट्रोलिंग के लिए आ गया है, ठीक है। अब ये जो हमारा फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई था वो एक ट्रांसफार्मर के द्वारा आ रही है, ठीक है। ये हमारा ट्रांसफार्मर हो गया। अब ये जो ट्रांसफार्मर है इसको इनपुट सप्लाई बस बार के द्वारा कनेक्ट किया गया है, यानी कि इस ट्रांसफार्मर को पावर सप्लाई 415 वोल्ट दिया जा रहा है और ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है ये आउटपुट में 240 वोल्ट दे रहा है। यहाँ पे लिखा भी है 415 वोल्ट बाय 240 वोल्ट, ठीक है। यानी कि ये जो हमारा प्राइमरी साइड है उसमें 415 वोल्ट दिया जा रहा है और ये जो हमारा ट्रांसफार्मर है इसके सेकेंडरी में हमें 240 वोल्ट मिल रहा है, ठीक है दोस्तों। अब ये जो पावर सप्लाई है उसको हम एक एमसीबी के द्वारा चालू बंद कर सकते हैं और ये जो हमारा पावर सप्लाई था वो सीधे ही नेक्स्ट पेज में चली गई, यानी कि यहाँ पर, ठीक है। ये हमारा फेज सप्लाई और यहाँ पे न्यूट्रल सप्लाई आ गई है, ठीक है। अब यहाँ पे कंट्रोलिंग किस प्रकार से किया गया दोस्तों, चलिए हम इसको देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो ये जो हमारा मोटर था इसको चालू और बंद करने के लिए एक कॉन्टेक्टर की जरूरत पड़ती है, यानी कि इसी कॉन्टेक्टर को हम चालू और बंद करते हैं, ठीक है। यानी कि ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका जो कोयल है उसका सिंबल यहाँ पे बनाया गया है, ठीक है। इसी कॉन्टेक्टर को चालू और बंद करने के लिए यहाँ पर हमने कंट्रोलिंग की है। अब यहाँ पे साफ-साफ लिखा गया है कि ये जो हमारा मोटर था इसको हम ड्यूअल स्टार्टर पे कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक सिंपल ड्यूअल स्टार्टर बनाया गया है, तो देखते हैं किस प्रकार से किया गया है। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा कंट्रोल सप्लाई था उसका जो फेज सप्लाई है उसमें से एक वायर को कनेक्ट किया गया और एक एमसीबी यानी कि सिंगल पोल का एमसीबी था उसके साथ कनेक्ट किया गया है। यहाँ पे लिखा हुआ है two ampere S P M C B, यानी कि ये जो टू ए है इसका मतलब है दो एम्पियर, ठीक है। अब एसपी का मतलब होता है सिंगल पोल और एमसीबी का मतलब होता है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, ठीक है। अब ये जो हमारा एमसीबी है इसको आइडेंटिफाई करने के लिए इसको यहाँ पे नाम लिखा गया है। ये हमारा एमसीबी क्यू सिक्स पॉइंट टू है, यानी कि इस एमसीबी को नाम क्यू सिक्स पॉइंट टू रखा गया है, ठीक है। अब ये जो एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके एक ओवरलोड रिले का जो एनओ कॉन्टैक्ट होता है उसमें दिया गया है। दोस्तों ये जो हमारा ओवरलोड रिले था इसके साथ साथ में ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट भी होते हैं, एक एनओ कॉन्टैक्ट और एक एनसी कॉन्टैक्ट, ठीक है। अब ये जो हमारा ओवरलोड रिले था इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है, ठीक है। उसके लिए क्या किया गया है कि ये जो हमारा एमसीबी था उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट किया गया है और जो ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिया गया है। आप यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पे इस कॉन्टैक्ट का नाम लिखा गया है, यहाँ पे देख सकते हो O L six point one लिखा गया है, ठीक है। आप यहाँ पे भी देख सकते हो दोस्तों, ये जो हमारा ओवरलोड रिले था इसका नाम भी यहाँ पे ओ एल सिक्स रखा गया है, यानी कि इसी ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट ये है, ठीक है। अब ये जो हमारा ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट है, इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके एक इंडिकेशन लैंप को पावर सप्लाई दिया गया है, ठीक है। अब इस इंडिकेशन लैंप को फेज सप्लाई हमने कंट्रोल कर लिए और न्यूट्रल सप्लाई को डायरेक्ट कनेक्ट कर दिए हैं। अब ये जो हमारा इंडिकेशन लैंप है, इसका यहाँ पे नाम लिखा गया है एच सिक्स पॉइंट वन, ठीक है। इस इंडिकेशन लैंप का नाम एच सिक्स पॉइंट वन रखा गया है और ये जो इंडिकेशन लैंप है यहाँ पे लिखा गया है किस कारण से इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पे लिखा है ट्रिप इंडिकेशन, ठीक है, यानी कि ये जो इंडिकेशन लैंप है वो हमारे मोटर के ट्रिप होने पे ग्लो करेगा, ठीक है दोस्तों। ये जो हमारा एमसीबी था उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर और कनेक्ट किया गया है और उस टर्मिनल से एक वायर को ले जाके हमारा जो ओवरलोड रिले था यहाँ पे आप देख सकते हो ओ एल सिक्स पॉइंट वन लिखा गया है, यानी कि हमारा जो ओवरलोड रिले यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है इसका जो एन सी कॉन्टैक्ट है उसमें इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिया गया है इस एमसीबी के द्वारा। अब ये जो हमारा ओवरलोड रिले का एनसी कॉन्टैक्ट है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके एक टीवी के साथ कनेक्ट कर दिया गया है। यहाँ पे आप एक छोटा सा सिंबल देख सकते हो, ठीक है, फाइव टाइप का है। ये जो फाइव टाइप का सिंबल है ये टीवी का होता है। अब ये जो टीवी है इस टीवी का नंबर फोर है, ठीक है, वन टू और थ्री यहाँ पे इस्तेमाल किया गया था और फोर नंबर का टीवी ये वाली हो गई, ठीक है। इसी प्रकार से फाइव नंबर का टीवी यहाँ पर है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे जो वायर इस्तेमाल किया गया है इसका फेरुल नंबर यहाँ पे लिखा है ए वन ट्वेल्व, ठीक है। अब ये जो टीवी था उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है, यानी कि रिमोट में, यानी कि मोटर के पास में जो स्टॉप पुश बटन लगाया गया है उसमें पावर सप्लाई को लेके जाते हैं, ठीक है। और हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे देते हैं। अब ये जो स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो टीवी है उसमें लाके कनेक्ट किया गया है, यानी कि पाँच नंबर टीवी में एक वायर को कनेक्ट कर दिया गया है। अब ये जो हमारा वायर है जो कि स्टॉप पुश बटन से लेके टीवी नंबर फाइव तक कनेक्ट किया गया है उसका नाम यहाँ पे ए वन थर्टीन लिखा गया है। अब इस टीवी से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है, यानी कि पैनल पे जो स्टॉप पुश बटन लगा होता है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दिया गया। अब ये जो हमारा स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो लोकल में यानी कि पैनल पे जो स्टार्ट पुश बटन लगी है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दिया गया है। और इस स्टार्ट पुश बटन के आउटगोइंग टर्मिनल से पावर सप्लाई सीधे ही कॉन्टेक्टर में चली जाती है, यानी कि जो हमारा कॉन्टेक्टर होता है उसके ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई को दे दिया गया है। अब इसी कॉन्टेक्टर का जो ए टू टर्मिनल होता है उसको न्यूट्रल सप्लाई यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे एक और स्टार्ट पुश बटन को देख सकते हो। ये जो स्टार्ट पुश बटन है वो रिमोटली यूज़ किया गया है, यानी कि जो हमारा मोटर है उसके पास में जो एल सी एस होती है उस एल सी एस में एक स्टार्ट पुश बटन लगाया गया है। उस स्टार्ट पुश बटन के द्वारा भी हम इस मोटर को स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस स्टार्ट पुश बटन को पावर सप्लाई देने के लिए ये जो स्टार्ट पुश बटन था पैनल पे, वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके टीवी नंबर सिक्स में कनेक्ट किया गया, ठीक है। अब ये जो टीवी नंबर सिक्स है वहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो एलसीएस है उसमें जो स्टार्ट पुश बटन है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दी गई है। अब ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके लाके हमारा जो पैनल है उसमें जो एक टीवी है उसके जो टीवी नंबर सेवन है उसमें कनेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। और इस टीवी नंबर सेवन से वायर को लूप करके ए वन टर्मिनल पे पावर सप्लाई को दे दिया गया है, जिससे हम इस मोटर को दो जगह से चालू कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक और आप सिंबल देख सकते हैं, ये जो सिंबल है वो एनो कॉन्टैक्ट का है, ठीक है। अब ये जो एनो कॉन्टैक्ट है वो किसका है, तो देखिए यहाँ पे जो एनो कॉन्टैक्ट है उसका नाम लिखा गया है सी सिक्स पॉइंट वन। अब ये जो सी सिक्स पॉइंट वन है वो कहाँ पर है, तो देखिए यहाँ पे हम देख सकते हैं सी सिक्स पॉइंट वन, यानी कि ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसी का एनो कॉन्टैक्ट यहाँ पे इस्तेमाल किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो ये जो हमारा एनो कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए टीबी नंबर सिक्स का इस्तेमाल किया गया है, यानी कि ये जो टीवी नंबर सिक्स है वहाँ से एक वायर को लूप करके हमारा जो कॉन्टेक्टर है इसका जो एनो कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिया गया है। अब इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके टीवी नंबर सेवन में वायर को कनेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो ये जो सर्किट बनाया गया ये हमारा होल्डिंग सर्किट होता है, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे एक इंडिकेशन लैंप आप देख सकते हो, ये जो इंडिकेशन लैंप है इसका नाम यहाँ पे लिखा है एच सिक्स पॉइंट टू, ठीक है। और ये जो इंडिकेशन लैंप है वो रन के लिए इस्तेमाल किया गया है, यानी कि हमारा जो मोटर है वो यदि रनिंग कंडीशन में है तो ये इंडिकेशन लैंप ग्लो करेगा, ठीक है दोस्तों। इस इंडिकेशन लैंप को पावर सप्लाई देने के लिए सीधे ही ए वन टर्मिनल से एक वायर को लूप करके दे दिया गया है, ठीक है। और इस इंडिकेशन लैंप को न्यूट्रल सप्लाई सीधे ही न्यूट्रल टर्मिनल से दे दिया गया है। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ सिंबल भी आप देख सकते हो। ये जो कॉन्टेक्टर था इस कॉन्टेक्टर में दो कॉन्टैक्ट हैं, एक एनसी कॉन्टैक्ट और एक एनओ कॉन्टैक्ट। अब ये जो एनसी कॉन्टैक्ट है इसका इस्तेमाल नहीं किया गया। यदि इस कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया गया होता तो यहाँ पे लोकेशन लिखा हुआ था, जिस प्रकार से यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो ये एनओ कॉन्टैक्ट है, यानी कि ये जो हमारा कॉन्टेक्टर है इसका जो एनओ कॉन्टैक्ट है उसका इस्तेमाल page number six twenty five location पे किया गया है। तो ये हमारा जो पेज नंबर सिक्स है वही ओपन है, ठीक है। अब लोकेशन 25 देखते हैं तो यहाँ पे 25 नंबर लोकेशन है, तो इसके नीचे जब हम आएंगे तो यहाँ पे हमें एनो कॉन्टैक्ट मिल जाएगा, यानी कि ये जो एनो कॉन्टैक्ट है वो हमारा इस कॉन्टैक्टर का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हमारा जो पेज नंबर सिक्स था उसके ड्राइंग हमने पढ़ लिए। अब चलते हैं पेज नंबर सेवन पे। अब ये जो हमारा पेज नंबर सेवन है वो same to same page number six के जैसे, यानी कि बस यहाँ पे हमारा जो मोटर है वो चेंज हो गया, यानी कि यहाँ पे हमारे पास पाँच किलो वाट का मोटर था और यहाँ पे जो हमारा मोटर है वो सात किलो वाट का हो गया, बाकी सबके सब सेम है। तो यहाँ पे जो हमारा पेज नंबर सेवन है इसको हम स्किप कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे देखिएगा, ये जो हमारा कंट्रोल सप्लाई है, फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई, ये कहाँ से आया है? तो देखिए यहाँ पे लोकेशन लिखा गया है पेज नंबर सिक्स और ट्वेंटी फाइव लोकेशन। तो चलते हैं पेज नंबर सिक्स पे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा पेज नंबर सिक्स है और ट्वेंटी फाइव लोकेशन ये है। इसके नीचे में कंट्रोल सप्लाई जो है वो यहाँ से आई है। दोस्तों यहाँ पे एक मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव नहीं रहेगा, यहाँ पे थर्टी सेवन रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पे थर्टी सेवन ही मानते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जो हमारा पावर सप्लाई था, फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई, वो हमारा पेज नंबर सिक्स का जो पावर सप्लाई था यानी कि कंट्रोल सप्लाई वहाँ से आया, यानी कि ये जो वायर है वो आगे जाते हुए पेज नंबर सेवन पे चली आई है। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से ये जो कंट्रोल सप्लाई है वो बढ़ते जाएगा। दोस्तों ये जो हमारा पेज नंबर एट है, इस पेज नंबर एट में एक आठ किलोवाट मोटर के लिए पावर सर्किट और कंट्रोल सर्किट बनाया गया है। अब ये जो हमारा सर्किट बनाया गया है वो एक स्टार डेल्टा स्टार्टर है। दोस्तों ये वीडियो हमारा कुछ ज़्यादा ही लंबा हो रहा है, तो इस video को हम यहीं पे पुश कर देते हैं और इस video को आगे का जो सर्किट डायग्राम है यानी कि page number eight, page number nine और आगे जितने भी सर्किट हैं उसको हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस video को देखने के लिए धन्यवाद।